Hello friends, welcome to Shri education. So friends, आज है सेवनटीन फरवरी। तो सेवनटीन फरवरी के आपके जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर क्वेश्चंस होंगे वो सब हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और अगर आप लोगों को इसका पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिलेगा और टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी आपको गिवन है, ठीक है। उस लिंक पर क्लिक करके टेलीग्राम एप्लीकेशन पर जाकर आप इसका पीडीएफ ले सकते हैं। और अगर आपने ऑलरेडी टेलीग्राम एप्लीकेशन इंस्टॉल कर रखा है तो उस पर आप at the rate current affairs by Ravi लिखकर सर्च करेंगे तब भी हमारा करंट अफेयर का जो पर्सनल ग्रुप बना है वहां पर ज्वाइन हो जाएंगे। वहां पर आपको डेली बेसिस पे पीडीएफ प्रोवाइड किए जाते हैं। या फिर आप at the rate Shri education लिखकर भी सर्च कर सकते हैं। यहाँ पर आपको पीडीएफ भी मिलता रहेगा और जितने भी लेक्चर अपलोड होते हैं उनके नोटिफिकेशन भी मिलते रहेंगे, ठीक है। सो टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर, ज्वाइन कर लीजिएगा। और अब स्टार्ट करने जा रहे हैं आज के करंट अफेयर। बट आज के करंट अफेयर डिस्कस करने से पहले कल का टेस्ट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। सो, देखिए, आज कल का आपका टेस्ट क्वेश्चन था कि हाल ही में आई सी ए आई के नए अध्यक्ष कौन बने हैं। तो आई सी ए आई के जो नए अध्यक्ष बने हैं उनका नाम है अतुल कुमार गुप्ता। क्या नाम है? अतुल कुमार गुप्ता। ए ऑप्शन आपका सही है और काफी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया था, ठीक है। और यहाँ पर मैंने आपको आई सी ए आई की फुल फॉर्म भी पूछी थी, तो इसकी फुल फॉर्म थी Institute of Chartered Accountant of India. क्या फुल फॉर्म है? Institute of Chartered Accountant of India. इसकी फुल फॉर्म भी बताई थी काफी स्टूडेंट ने, ठीक है। और अब स्टार्ट करने जा रहे हैं आज के करंट अफेयर। बट आज के करंट अफेयर डिस्कस करने से पहले आपको बता दूं कि चैनल के playlist को जरूर चेक कीजिएगा, क्योंकि ऑलरेडी वहां पर आपको बहुत सारे लेक्चर प्रोवाइड किए गए हैं जिससे आप लोग आसानी से अपने एग्जाम्स की तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। सो, आज का सबसे पहला और इंपॉर्टेंट करंट अफेयर क्वेश्चन देखते हैं। तो क्वेश्चन है आपका कि हाल ही में राष्ट्रीय जैविक खाद्य महोत्सव कहाँ पर ऑर्गेनाइज किया जाएगा। तो राष्ट्रीय जैविक खाद्य महोत्सव जो है इसे हाल ही में न्यू दिल्ली में ऑर्गेनाइज किया जाएगा। डी ऑप्शन आपका सही है। अब सबसे पहले तो आपको पता चाहिए कि ये महोत्सव कब से कब तक ऑर्गेनाइज किया गया है। तो ट्वेंटी फर्स्ट से लेकर ट्वेंटी थर्ड फरवरी तक इसे ऑर्गेनाइज किया जाएगा, ठीक है। ट्वेंटी फर्स्ट से लेकर ट्वेंटी थर्ड फरवरी तक इसे राष्ट्रीय जैविक खाद्य महोत्सव को ऑर्गेनाइज किया जाएगा। कहाँ पर? न्यू दिल्ली, ठीक है। और इसके बाद आपको बता दूं कि ये जो खाद्य महोत्सव ऑर्गेनाइज किया जा रहा है ना, इसमें एक सौ पचास महिला उद्यमी पार्टिसिपेट करेंगे। और यहाँ पर अगर ये महोत्सव ऑर्गेनाइज किया जा रहा है दो हज़ार बीस में, तो इसका थीम आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। तो इस साल का थीम है unleashing India's organic market potential. क्या फुल क्या थीम है? Unleashing India's organic market potential, ठीक है। थीम आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। और न्यू दिल्ली का नाम आया तो दिल्ली के बारे में एक इंपॉर्टेंट बात आपको बताती हूँ। हाल ही में दिल्ली में चुनाव हुए थे, जिसके बाद दिल्ली के जो नए चीफ मिनिस्टर हैं उनका नाम है अरविंद केजरीवाल। पहले भी यही थे, इन्होंने दोबारा अपने दूसरे कार्यकाल के लिए अपना पदभार संभाला। अरविंद केजरीवाल का नाम याद रखना है, दिल्ली के सी एम है ये, ठीक है।
नेक्स्ट करंट अफेयर क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस राज्य में प्यार का पौधा अभियान शुरू किया गया? तो उस राज्य का नाम है बिहार। ए ऑप्शन आपका सही है। वैलेंटाइन डे वाले दिन बिहार में प्यार का पौधा अभियान शुरू किया गया था। अब ये जो अभियान है ये क्यों शुरू किया गया था और किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो इसका मेन उद्देश्य यही था कि बिहार राज्य में पेड़ लगाने की जो प्रथा है उसे प्रोत्साहित किया जा सके, उसे इंकरेज किया जा सके लोगों को कि ज़्यादा से ज़्यादा वो लोग पेड़ लगाएं, इसीलिए ये अभियान शुरू किया गया। अभियान का नाम याद रखना प्यार का पौधा, ठीक है। बिहार राज्य ने शुरू किया। बिहार के पर्यावरण एवं वन विभाग के द्वारा इस अभियान को शुरू किया गया। किसके द्वारा? पर्यावरण एवं वन विभाग के द्वारा। नोट करना है आपको ये। यहाँ पर बिहार के बारे में एक बार डिस्कस करेंगे क्योंकि बिहार में ये अभियान शुरू किया गया है। सो, यहाँ पर है बिहार, इसकी कैपिटल है पटना। चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार और गवर्नर फग्गू चौहान है। बिहार के अंदर लोकसभा की सीटें चालीस, राज्यसभा की सीटें सोलह, विधानसभा की सीटें दो सौ तैंतालीस हैं। फोक डांस है जाटा जटिन और नेशनल पार्क है वाल्मीकि नेशनल पार्क। ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हो गई बिहार के बारे में। स्टैटिक जी के वाला पोर्शन है, याद रखना है आपको, पूछ लिया जाता है एग्जाम्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने केयर रेटिंग के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया है? तो उनका नाम है एस बी मेनाक। बी ऑप्शन आपका सही, एस बी मेनाक ये केयर रेटिंग एजेंसी जो थी उसके अध्यक्ष थे। इन्होंने हाल ही में अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। सबसे पहले यहाँ पर आपको एस बी मेनाक के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताऊंगी कि ये दो हज़ार पंद्रह में केयर रेटिंग एजेंसी से जुड़े थे। उससे पहले ये L I C life insurance corporation के एम डी रह चुके हैं, ठीक है, ये नोट करना है आपको। केयर रेटिंग एजेंसी, देखिए जितनी भी कंपनीज हैं उनकी रेटिंग होती है ना, उनके प्रोडक्ट की क्वालिटी के बेसिस पे कस्टमर कितना पसंद करते हैं उन बेसिस पे ये रेटिंग करती है। रेटिंग आप लोग को पता है ये वन टू फाइव स्टार के बीच में रेटिंग होती है। सो, इसलिए ये रेटिंग एजेंसी जिसका नाम है केयर, केयर की फुल फॉर्म आपको पता चाहिए, फुल फॉर्म है इसकी credit analysis and research limited. क्या फुल फॉर्म है? Credit analysis and research limited. और केयर की स्थापना अगर पूछी जाए तो नाइनटीन नाइंटी थ्री में इसकी स्थापना हुई है। और हेडक्वार्टर अगर पूछा जाए तो हेडक्वार्टर इसका इंडिया में है, ठीक है। केयर कंपनी की फुल फॉर्म आपको याद रखनी है, रेटिंग एजेंसी है ये। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में जारी फोर्ब्स की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग भारत के दूसरे सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने? तो उनका नाम है राधा कृष्ण दमानी। बी ऑप्शन आपका सही है, राधा कृष्ण दमानी। हाल ही में फोर्ब्स ने जो रिपोर्ट जारी की है उसमें ये भारत के दूसरे सबसे अमीर व्यक्ति बन गए हैं, ठीक है। इन्होंने जो एच सी एल कंपनी के शिव नादर थे, एच सी एल कंपनी के जो फाउंडर थे शिव नादर, उनको भी पीछे छोड़ दिया है, ठीक है। और राधा कृष्ण दमानी, ये मैंने आपको बताया कि सेकंड रैंक पे है, तो फर्स्ट रैंक पे कौन है? तो आपको पता ही होगा फर्स्ट रैंक पे है मुकेश अंबानी। मुकेश अंबानी की टोटल संपत्ति अगर देखी जाए तो इनकी संपत्ति है fifty seven point four billion dollar, जो कि दूसरे स्थान पर हैं अब। तो इनकी प्रॉपर्टी है total seventeen point eight billion dollar, ठीक है, याद रखना है। फर्स्ट और सेकंड वाले में इतना ज़्यादा डिफरेंस है। और ये किस कंपनी के फाउंडर हैं ये भी पता होना चाहिए, तो D Mart, D Mart company आपने सुनी होगी, उनके फाउंडर हैं ये, ठीक है। डी मार्ट कंपनी के बारे में बताऊंगी। देखिए डी मार्ट कंपनी जो है इसकी स्थापना सन दो हज़ार में हुई है। हेडक्वार्टर अगर पूछा जाए तो इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हो गई डी मार्ट कंपनी के बारे में। और यहाँ पर राधा कृष्ण दमानी का नाम याद रखना है आपको, जो कि डी मार्ट कंपनी के फाउंडर हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जारी आई सी सी महिला टी ट्वेंटी अंतरराष्ट्रीय बल्लेबाजों की रैंकिंग में कौन शीर्ष पर है? तो आई सी सी महिला टी ट्वेंटी अंतरराष्ट्रीय बल्लेबाजों की रैंकिंग हुई है जिसमें पहले स्थान पर है सोफी डिवाइन। डी ऑप्शन आपका सही है। सोफी डिवाइन आपको बता दूं कि न्यूजीलैंड की वुमेन प्लेयर हैं, ठीक है, बल्लेबाज हैं ये न्यूजीलैंड की सोफी डिवाइन, इनका नाम याद रखना है, पहले स्थान पर है ये। हाल ही में आई सी सी ने जो रिपोर्ट जारी की है। और हमारे भारत की जो स्मृति मंधाना है ना, ये इस रिपोर्ट में चौथे स्थान पर है। हमारे भारत की हरमनप्रीत कौर जो है ये नाइन्थ नंबर पे है, ठीक है, ये याद रखना है आपको। और यहाँ पर आई सी सी के बारे में याद रखना क्योंकि आई सी सी ने ये रैंकिंग जारी की है। तो आई सी सी की फुल फॉर्म है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल। क्या फुल फॉर्म है? International cricket council. और आई सी सी की अगर स्थापना पूछी जाए तो नाइनटीन जीरो नाइन में हुई है। आई सी सी का हेडक्वार्टर पूछा जाए तो दुबई में है, यू ए ई के अंदर। आई सी सी के सी ई ओ है मनु साहनी और चेयरपर्सन है शशांक मनोहर। सी ई ओ का नाम क्या है? मनु साहनी और चेयरपर्सन है शशांक मनोहर, याद रखना है आपको ये। और यहाँ पर आपको न्यूजीलैंड के बारे में नोट करना होगा क्योंकि जो अभी मैंने सोफी डिवाइन का नाम बताई, ये न्यूजीलैंड की प्लेयर हैं, गेंदबाज हैं, जो कि पहले स्थान पर है इस रिपोर्टिंग में। गेंदबाजों की ये रिपोर्ट जारी की गई थी, ठीक है, गेंदबाजों के ऊपर। सो यहाँ पर न्यूजीलैंड कैपिटल है वेलिंगटन, करेंसी है न्यूजीलैंड डॉलर, क्वीन का नाम है एलिजाबेथ सेकेंड और प्राइम मिनिस्टर है जैकिंडा आर्डेन, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हो गई न्यूजीलैंड के बारे में। अगला करंट अफेयर क्वेश्चन है हमारा कि I F A D की तैंतालीसवीं गवर्निंग काउंसिल बैठक कहां पर आयोजित की गई थी? तो I F A D की जो फोर्टी थर्ड गवर्निंग काउंसिल बैठक है इसे हाल ही में इटली में ऑर्गेनाइज किया गया था। डी ऑप्शन आपका सही है, ठीक है। इलेवन से लेकर ट्वेल्व फरवरी तक इसे ऑर्गेनाइज किया गया था इटली के अंदर।
थीम आपको पता होना चाहिए, अगर ये काउंसिल की बैठक ऑर्गेनाइज की थी गवर्निंग काउंसिल बैठक, तो इसकी थीम है दो हज़ार तीस तक भूख को समाप्त करने के लिए स्थायी खाद्य प्रणालियों में निवेश। क्या थीम है? दो हज़ार तीस तक भूख को समाप्त करने के लिए स्थायी खाद्य प्रणालियों में निवेश। और यहाँ पर आपको I F A D के बारे में पता चाहिए कि इनके द्वारा ये बैठक ऑर्गेनाइज की थी। तो I F A D की फुल फॉर्म है International Fund for Agriculture Development. क्या फुल फॉर्म है? International Fund for Agriculture Development. और I F A D इसकी स्थापना अगर पूछी जाए तो नाइनटीन सेवेंटी सेवन में इसकी स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर इसका रोम में है, इटली के अंदर, ठीक है। और हेड का नाम है गिलबर्ट होंगबो। क्या नाम है? गिलबर्ट होंगबो। ये आपको याद रखना I F A D के बारे में, इंपॉर्टेंट है ये। और इटली के बारे में यहाँ पर बताऊंगी, स्टैटिक जी के वाला पोर्शन है क्योंकि आपका। सो यहाँ पर इटली इसकी कैपिटल है रोम, करेंसी है यूरो और प्रेसिडेंट है सर्जियो मेट्रिला और प्राइम मिनिस्टर ग्यूसेपा कोंटे। ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हो गई इटली से रिलेटेड। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका कि हाल ही में राष्ट्रीय उत्पादकता सप्ताह यानी कि नेशनल प्रोडक्टिविटी वीक कब से कब तक सेलिब्रेट किया गया? तो नेशनल प्रोडक्टिविटी वीक ये आपको बता दूं कि ग्यारह से लेकर अठारह फरवरी तक मनाया जा रहा है। ये ऑप्शन आपका सही है। मैंने आपको इससे पहले पढ़ाया था कि नेशनल प्रोडक्टिविटी डे भी सेलिब्रेट किया गया, तो ये दिन बारह फरवरी को सेलिब्रेट किया जाता है हर साल, राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस, ठीक है। अब यहाँ पर आपको जो राष्ट्रीय प्रोडक्टिविटी वीक सेलिब्रेट किया जा रहा है, आपको ये पता होना चाहिए कि ये किसके द्वारा ऑर्गेनाइज किया जा रहा है और क्यों ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। तो भारत के अंदर प्रोडक्टिविटी यानी कि उत्पादकता को बढ़ावा देने के लिए इस वीक को सेलिब्रेट किया जा रहा है और एन पी सी इस सप्ताह को ऑर्गेनाइज कर रही है। एन पी सी यानी कि नेशनल प्रोडक्टिविटी काउंसिल के द्वारा ये सप्ताह मनाया जा रहा है। किसके द्वारा? नेशनल प्रोडक्टिविटी काउंसिल के द्वारा। एन पी सी के बारे में बताते हैं, इसकी स्थापना की नाइनटीन फिफ्टी एट में हुई है। हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली में है। ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें होगी एन पी सी के बारे में, याद रखना है। और राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस कब मनाया गया? बारह फरवरी को, वो भी याद रखना है आपको, ठीक है, इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपके लिए। और हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में यारो वायरस किस देश में पाया गया? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कोरोना वायरस के बाद दूसरा बहुत ही खतरनाक वायरस यारो वायरस, ये हाल ही में देखिए ब्राजील में पाया गया है। ये ऑप्शन आपका सही है, ब्राजील में इस वायरस को पाया गया है, यारो वायरस। यहाँ पर इस वायरस का नाम याद रखना है और कहाँ पर पाया गया? ब्राजील में, ये भी याद रखना है। और कोरोना वायरस आपको पता ही ना, चाइना के वुहान में पाया गया था, वुहान शहर में, इसलिए इसे वुहान वायरस भी कहा जाता है। तो इन दोनों वायरस के बारे में याद रखना है आपको। ब्राजील के बारे में डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि ये जो यारो वायरस है ये ब्राजील में पाया गया है। सो यहाँ पर है ब्राजील, कैपिटल है इसकी ब्राजीलिया, करेंसी है रियल और प्रेसिडेंट है जेयर बोल्सोनारो, ठीक है, याद रखना आपको ब्राजील के बारे में यहाँ पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में म्यूनिख सुरक्षा सम्मेलन दो हज़ार बीस कहां पर आयोजित किया गया था? तो म्यूनिख सुरक्षा सम्मेलन ये हाल ही में जर्मनी में ऑर्गेनाइज किया गया था। डी ऑप्शन आपका सही है, चौदह से लेकर सोलह फरवरी तक इसे ऑर्गेनाइज किया गया था। कहाँ? जर्मनी में। याद रखना, म्यूनिख सुरक्षा सम्मेलन क्यों ऑर्गेनाइज किया गया था? सुरक्षा को बढ़ावा देने के लिए, चर्चा की जा सके, ठीक है, इसीलिए ये सम्मेलन ऑर्गेनाइज किया गया था। यहाँ पर आपको बता दूं कि इस सम्मेलन में हमारे भारत की तरफ से किन्होंने पार्टिसिपेट किया था, तो हमारे विदेश मंत्री ने पार्टिसिपेट किया था। अब आप कहेंगे कि विदेश मंत्री का क्या नाम है, तो उनका नाम है एस जयशंकर। याद रखना है आपको, कैबिनेट मिनिस्टर्स के नाम बहुत बार मैं बताती हूँ आपको, हर लेक्चर में ही मैं आपको बताती हूँ कि कैबिनेट मिनिस्टर्स के नाम आपको याद रखने हैं, पूछ लिए जाते हैं। तो विदेश मंत्री है एस जयशंकर, ठीक है। और आपको बता दूं कि ये जो म्यूनिख सुरक्षा सम्मेलन है ये पहली बार नाइनटीन सिक्सटी थ्री में सेलिब्रेट किया गया था, ठीक है। इसकी स्थापना नाइनटीन सिक्सटी थ्री में हुई थी। और इस म्यूनिख सुरक्षा सम्मेलन के साथ साथ साइबर सुरक्षा सम्मेलन और ऊर्जा सुरक्षा सम्मेलन भी ऑर्गेनाइज किया गया था। साइबर सुरक्षा सम्मेलन इसकी स्थापना देखिए दो हज़ार बारह में हुई थी और जो ऊर्जा सुरक्षा सम्मेलन है इसकी स्थापना दो हज़ार तेरह में की गई थी, ठीक है। ये आपको नोट करना है। और यहाँ पर जर्मनी के बारे में नोट करना होगा क्योंकि ये जो सुरक्षा सम्मेलन है म्यूनिख सुरक्षा सम्मेलन ये जर्मनी में ऑर्गेनाइज किया गया था। सो, यहाँ पर जर्मनी कैपिटल है बर्लिन, करेंसी है यूरो और प्रेसिडेंट है फ्रैंक वेल्टर स्टेमर। ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हो गई जर्मनी के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस केंद्र शासित प्रदेश में दो एम्स खोले जाने को मंजूरी दे दी गई है? तो इस केंद्र शासित प्रदेश का नाम है Jammu and Kashmir. D option आपका सही है, जम्मू कश्मीर में दो एम्स हॉस्पिटल खोले जाएंगे, इसे हाल ही में मंजूरी दे दी गई है केंद्र सरकार के द्वारा। देखिए आपने current affairs पढ़े होंगे कि जम्मू कश्मीर में बहुत सारे योजनाएं चलाई जा रही है, बहुत सारे वहां पर स्थल बनाए जा रहे हैं जिससे पर्यटन को बढ़ावा दिया जा सके और ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट को बढ़ावा दिया जा सके। तो इसके पीछे गवर्नमेंट का एक ही मकसद है ताकि जम्मू एंड कश्मीर जो आ, हमारी यूनियन टेरिटरी है उसको ज़्यादा से ज़्यादा डेवलप किया जा सके, ठीक है। इसीलिए ये सारे अभियान शुरू किए गए हैं और हाल ही में दो एम्स हॉस्पिटल भी खोले जाएंगे जम्मू एंड कश्मीर में। ये आपको याद रखना है। पहला जो एम्स होगा जम्मू कश्मीर का वो जम्मू में खोला जाएगा और दूसरा कश्मीर में खोला जाएगा, ठीक है, ये नोट करना है आपको। और ये जो एम्स हॉस्पिटल खोले जा रहे हैं जम्मू एंड कश्मीर में, ये P M S S Y यानी कि प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना के तहत ये हॉस्पिटल्स बनाए जा रहे हैं। AIIMS hospital, All India Institute of Medical Science, ये एम्स की फुल फॉर्म है, याद रखनी है आपको। क्या फुल फॉर्म है? All India Institute of Medical Science, ठीक है।
ये आपको नोट करना। और जम्मू कश्मीर के बारे में एक इंपॉर्टेंट बात बता दूं, आपको पता ही है जम्मू कश्मीर से आर्टिकल तीन सौ सेवेंटी जब हटाया गया था तो उसके बाद जम्मू कश्मीर को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया था, जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख। और ये दोनों ही यूनियन टेरिटरीज हैं, केंद्र शासित प्रदेश है दोनों ही, लद्दाख और जम्मू एंड कश्मीर, ठीक है। ये नोट करना है आपको। एम्स की फुल फॉर्म यहाँ पर याद रखनी होगी। और जम्मू कश्मीर के बारे में नोट कर लीजिए। सो देखिए यहाँ पर जम्मू कश्मीर, अब इसका कुछ पोर्शन लद्दाख हो गया है। और इसकी कैपिटल है श्रीनगर। लेफ्टिनेंट गवर्नर है गिरीश चंद्र मुर्मू, यानी कि जी सी मुर्मू। जम्मू कश्मीर के अंदर लोकसभा सीटें छह, राज्यसभा सीटें चार, विधानसभा सीटें सत्तासी है। फोक डांस है धूमल और कूट डांस, और नेशनल पार्क है दचिंगम नेशनल पार्क। ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें होंगी जे एंड के के बारे में। और आज का आखिरी और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हाल ही में ग्लोबल इन्वेस्टमेंट समिट दो हज़ार बीस कहां पर ऑर्गेनाइज की जाएगी? तो फिर से जम्मू एंड कश्मीर में ऑर्गेनाइज की जाएगी। सी ऑप्शन आपका सही है। आपको बता दूं कि ग्लोबल इन्वेस्टमेंट समिट दो हज़ार बीस में जो ऑर्गेनाइज की जा रही है इसे जे एंड के में ऑर्गेनाइज किया जाएगा। पहली बार इसे जम्मू एंड कश्मीर में ऑर्गेनाइज किया जा रहा है, ठीक है। और क्यों ऑर्गेनाइज किया जा रहा है, तो अभी मैंने इससे पहले वाले क्वेश्चन में आपको बताया कि इन्वेस्टमेंट को बढ़ावा देने के लिए इस समिट को जम्मू एंड कश्मीर में ऑर्गेनाइज किया जा रहा है, ठीक है, ताकि विदेशी जो कंट्रीज हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा जम्मू एंड कश्मीर में इन्वेस्ट करें, ठीक है, ताकि जम्मू एंड कश्मीर जो यूनियन टेरिटरी है उसका डेवलपमेंट हो सके। सो, जम्मू कश्मीर के बारे में हम डिस्कस कर ही चुके हैं, फिर से रिपीट करने की जरूरत नहीं है क्योंकि इससे पहले वाले क्वेश्चन में डिस्कस किया तो आपको याद रखना है। सो, ये थे आपके आज के current affairs, यानी कि सेवनटीन फरवरी के current affairs. और जैसे कि स्टार्टिंग में कहा है आपको कि लास्ट में टेस्ट क्वेश्चन दिया जाएगा। टेस्ट डिस्कस करने से पहले जैसा कि मैं रोज कहती हूँ कि वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें, कमेंट करके आंसर भी बताइएगा। और टेस्ट क्वेश्चन है आपका कि हाल ही में किसे प्रेसिडेंट कलर सम्मान से सम्मानित किया गया, इन चार ऑप्शन में से आपको बताना है। इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा। और हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक जुड़े रहिए हमारे साथ। Thank you.